हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम अस्तर के कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके रख लेंगे। नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके हमें कपड़े को सीधा कर लेना है। आप अपने साइज़ के हिसाब से मेजरमेंट लीजिएगा स्लीव्स के लिए। तो स्लीव्स की लंबाई रख रही हूँ मैं यहाँ पर छः इंच की और यहाँ पर देखिए आर्म होल लिए हैं साढ़े सात इंच। आप अपने साइज़ के हिसाब से नाप कर आर्म होल का मेजरमेंट लीजिएगा। तीन इंच पे हमें इसे डाउन रखना है। अगर आपकी स्लीव्स पाँच इंच से बड़ी होती है तो तीन इंच पे आप इसे डाउन कीजिएगा। स्लीव्स की लेंथ जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। स्लीव्स का पैटर्न हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। नीचे बॉटम का आपका जो भी मेजरमेंट होता है उसका हाफ लीजिएगा और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है आपको मार्जिन के लिए। डेढ़ से दो इंच का एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन, इस तरह से इसे मिला लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग पूरी कर ली है। अब हमने स्लीव्स को कट कर लेना है। तो देखिए अस्तर के ऊपर मैंने स्लीव्स को यहाँ पर कट कर लिया है। इसके बाद हमें इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट करना है। तो मेन फैब्रिक पर भी मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब हमें डिज़ाइन के लिए मार्किंग करना है। तो एक इंच नीचे से गैप रखेंगे और एक इंच ऊपर से गैप रखना है। इसके बाद जो भी मेजरमेंट बचता है उसका हाफ करके आपको यहाँ पर एक शेप ड्रॉ करना है। तो एक पत्ती जैसा शेप हम यहाँ पर बना लेंगे। इसकी चौड़ाई आप, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैंने रखी है इसके बीच की जो विड्थ है वो सवा एक इंच रखी है। और इस तरह से देखिए हमें पैटर्न को बना लेने के बाद कट कर लेना है। तो ये पैटर्न मेरा कटिंग हो गया है और मैं इसे बिना पेपर पेस्टिंग के साथ ही बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग का यूज़ कर सकते हैं इस डिज़ाइन में। अब देखिए मैं नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को सीधा करके रख रही हूँ और ऊपर से अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से यहाँ पर रख लेंगे और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आपको यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। दोनों तरफ के जो पॉइंट है इसे बनाते हुए इस तरह से हम सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पर इसके ऊपर एक सिलाई और लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद हमने बीच में से एक, एक कट लगा देना है और बीच में से फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को कटिंग कर दिया है और पूरे पैटर्न के ऊपर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। ये कट लगाने से जो पैटर्न है आपका वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट जाएगा। कट्स लगाने के बाद आप इसे पलट करके इस तरह से सीधा कर लें और चाहें तो इसके ऊपर प्रेस कर सकते हैं या फिर हाथों से कपड़े को अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हैं।
स्लीव्स के पैटर्न को देखिए हम यहाँ पर सेट कर लेंगे अच्छे तरीके से और सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। ऊपर की तरफ मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद हमने चारों तरफ बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा लेनी है। कपड़े को हाथ से फिनिशिंग करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है यहाँ पर। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। बाहर की तरफ जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा है इसे हम कट करके निकाल देंगे और नीचे बॉटम का जो पार्ट है इसे आप फोल्ड कर लीजिएगा। मेरे पार्ट में किनारी वाला पार्ट था तो मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। अगर आपके इसमें नहीं होता है तो आप अलग से यहाँ पर पट्टी या पाइपिंग लगा सकते हैं। पैटर्न को अच्छे से प्रेस कर लेने के बाद आपको चौकोर कपड़े लेने हैं तीन इंच की लंबाई चौड़ाई में और इस पैटर्न को आपको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेना है। तो दो मैंने अलग कलर के कॉन्ट्रास्ट कलर के लिए हैं, आप गोल्डन कलर भी ले सकते हैं। यहाँ पर ट्रायंगल शेप में इसे फोल्ड कर लेने के बाद अब देखिए एक के ऊपर एक रखकर इसे स्टिच कर लेना है इस तरह से। दोनों पैटर्न को एक के ऊपर एक रखकर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और इसके बाद देखिए इसे इस तरीके से स्टिच करना है। तो सुई धागे की मदद से आप बीच में से इसे जोड़ लें। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे टक कर दिया है। अच्छे से आपको नॉट लगा देनी है ताकि ये निकले ना। तो देखिए मैंने इसे स्टिच कर दिया है। इसके बाद जो दोनों तरफ के ट्रायंगल वाले कॉर्नर है इन्हें भी आपको स्टिच कर देना है। ये देखिए पैटर्न हमारा तैयार हो गया है। अब मैं इसे स्लीव्स के साथ अटैच कर रही हूँ। तो बिल्कुल सेंटर में इसे बराबर करते हुए रख लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। कॉर्नर पे आपको सिलाई लगानी है इस तरह से। ये देखिए इस पैटर्न को मैंने सिलाई लगाकर अटैच कर दिया है। बीच में आप कोई भी फैंसी बटन लगा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पर देखिए हाफ इंच की गहराई जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स में देते हैं उसी तरीके से आपको देनी है। नीचे की तरफ देखिए मैं यहाँ पर लेस अटैच कर रही हूँ। अगर आप simple रखना चाहें तो simple रख सकते हैं या फिर आप कॉन्ट्रास्ट कलर में पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो इसी के साथ फ्रेंड्स मेरा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।